या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। नमस्ते, हरे कृष्णा my lovely friends, आप सभी का हमारे इस प्यारे से चैनल में स्वागत है। ये वीडियो Basant Panchami special video है, जिसमें हम थोड़ी सी कोशिश करेंगे सरस्वती माता को समझने की, उन्हें जानने की, उन्हें पहचानने की। ये हम सभी को पता है कि ये विद्या की देवी हैं, बुद्धि की देवी हैं, ज्ञान की देवी हैं, विवेक की देवी हैं। ये रही हमारी सरस्वती माँ, जो एक मयूर पे सवार हैं। यहाँ है उनके एक हाथ में वेद ग्रंथ, जो हमें ज्ञान देता है, NOLEDGE प्रोवाइड करता है। अब ज्ञान से जुड़ी कुछ बातें हैं। सिर्फ ज्ञानी होना ही अपने आप में पूर्णता नहीं है। हम सभी जानते हैं रावण भी बहुत ज्ञानी था, इसीलिए ज्ञान के साथ साथ हमें उसका स्मरण और उसे अपने जीवन शैली में उतारने की प्रतिभा भी आनी चाहिए। इसलिए हाथों में है ये जपमाला। जो भी ज्ञान हमने अर्जित किया है उसे स्मरण रखना भी बहुत ज़रूरी है। ज्ञान आपने अर्जित कर लिया और कल को हम भूल गए कि हमने ज्ञान क्या प्राप्त किया था, इसलिए उसे स्मरण रखने वाली जो सिंबल है वो है ये जपमाला। हम जप करते हैं, हर मंत्र का 108 बार जाप करते हैं तो वो मंत्र हमारे जीवन में प्रभाव डालते हैं और हमें उनका स्मरण रहता है। अब तो हो गई ज्ञान को अर्जित करने की बात, ज्ञान को स्मरण रखने की बात, पर क्या ये काफ़ी है? नहीं। ज्ञान को हमने अर्जित कर लिया, ज्ञान को स्मरण कर लिया, अब ज्ञान को हमें इम्प्लीमेंट करना है। It means कि हमें वो NOLEDGE को कहीं पे यूटिलाइज करना है स्किलफुली, अपनी कला के द्वारा, अपनी क्रिएटिविटी के द्वारा, तभी वो ज्ञान हमारे लिए उपयुक्त रहेगा।
यहाँ सरस्वती माँ के हाथों में वीणा है, वो वीणा बजा रही हैं। ये किस बात को सिंबलाइज करता है? ये सिंबलाइज करता है SKILLS, कला। हमारे पास ज्ञान होना चाहिए, ज्ञान को स्मरण रखने की शक्ति होनी चाहिए और उसके साथ साथ उस ज्ञान को हमें अपने जीवन में उतारने के लिए हमारे पास कला होनी चाहिए। इसलिए हम सरस्वती माँ को कहते हैं विद्यादायिनी, बुद्धिदायिनी। और इससे हमें ना ही सिर्फ ज्ञान आता है, हमारे जीवन में मधुरता आती है, हमारी वाणी पे कंट्रोल आता है। इसीलिए कहा जाता है कि आप हमेशा मधुर बोलिए, अच्छा बोलिए, मीठा बोलिए, क्योंकि सरस्वती माँ हमारी जिह्वा पर विराजित रहती हैं। कब क्या निकल जाए, कौन सी बात सत्य घटना में परिवर्तित हो जाए, हम कुछ भी नहीं जानते हैं। माँ हमें ज्ञान के साथ साथ विवेक भी देती हैं कि हम सही गलत हर चीज़ को बारीकी से अच्छे से पहचान पाएं, उनमें अंतर कर पाएं और अपने सूझबूझ से, अपनी समझ से कार्यों को कर सकें। यदि आपके पास NOWLEDGE है, उसको अप्लाई करने के लिए SKILLS है, सही से आप हर चीज़ आर्टिकुलेट कर सकते हो कि कौन सी चीज़ कैसी होनी चाहिए, कैसी है, वो बुद्धि है, वो विवेक है, वो सूझबूझ और समझदारी है, तो आप सफल भी रहोगे, खुश भी रहोगे, हेल्दी भी रहोगे, सब कुछ आएगा आपके पास। इस जानकारी के साथ चलिए आइए हम सरस्वती माँ की इस Basant Panchami पर वंदना करते हैं, उनसे आग्रह करते हैं और आशीर्वाद लेते हैं कि वो हमें विद्या, ज्ञान, बुद्धि, सूझबूझ, समझदारी प्रदान करें और हमारे जीवन शैली को एक अच्छे व्यक्तित्व में निखारें। इसके साथ मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। टेक केयर, बाय बाय, Jai Maa Sharde.